नमस्कार दोस्तों अक्सर कहा जाता है कि माता-पिता को बच्चों की पेहरेंस-टीचर मीटिंग के अदर ज़रूर जाना चाहिए जिसे हम आम भाषय मेंuman पीटीए मीटिंग भी कहते हैं क्या आप जानते हैं कि इस meeting के अंदर जाना पेरेंस के लिए जरूरी क्यों होता है कई बार पेरेंस अपने बच्चों की इस meeting में नहीं जा पाते हैं और घर से किसी अन्-न्य सदस्य को भेज देते हैं क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि यदि घर में से कोई भी एक सदिश से जा कर एक बार टीचर से मिल लेगा तो मीटिंग पूरी हो जाएंगी जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है बच्चे की प्रोग्रेस रिबोर्ड को जानने के लिए वो स्कूल के अंदर किस तरीके से बेहेव करता है उसके कितने दोस्त हैं किस तरीके से बढ़ाई करता है ये सारी चीज़े देखना माता पिता के जिम्मेदारी होती है और इसी जिम्मेदारियों का एक हिस्सा भी होता है PTA Meeting. इसलिए आईए जानते हैं कि बच्चों की PTA Meeting के अंदर माता पिता को क्यों जाना चाहिए? Number 1. कई बच्चों की Report Card बहुत ही Clean होती है, अच्छे Marks होते हैं और उस पर बिल्कुल भी Red Marking नहीं होती है. अगर आपके बच्चे की Report Card भी ऐसी ही है, तो इसका यह मतनब बिल्कुल नहीं है कि इसके स्कूल जाकर PTA Meeting को Attend करने की जरुरत नहीं है. आपका बच्चा कितना ही होश्यार क्यों नहीं हो, या फिर कितना ही कमजोर क्यों नहीं हो, आपको PTA Meeting जरूर अटेंड करनी चाहिए. 2. अगर आपका बच्चा सही से क्लास में पढ़ाई नहीं कर पा रहा है, तो आपका PTA Meeting के अंदर होना बहुत ज़्यादर जरूरी है. ताकि आप उन सब्जेक्ट के टीचर से मिल सकें, जिसमें वो वीक है और उनसे भी मिल सकें, जिसमें वो अच्छा है. और टीचर से भी बात करके बोल सकें, कि वो उन पर स्पेशल निगरानी रखें, और आपके बच्चों को अच्छे तरीके से समझाएं कि कॉशन स्कोप कैसे सॉल्फ किया जाता है. पॉइंट नमबर त्री, कही बार जब भी स्कूल के अंदर टेस्ट होते हैं और माक्स बुरे आते हैं, तो माता पिता को उसके बारे में पता ही नहीं होता है, क्योंकि बच्चे उस टेस्ट पेपर को छुपा देते हैं. इसलिए माता पिता का यह जाना बहुत जरूरी है क बच्चा स्कूल के अंदर कैसी गती विधिया कर रहा है और उसके कितने टेस्ट पूरे हुए हैं. यह है कुछ ऐसे कारण जिनके चलते आपको अपने बच्चों की स्कूल की PTE मीटिंग जरूर अटेंड करनी चाहिए. इसलिए आज के बाद जब भी आपका बच्चा डाय वीडियोस को देखने के दिए यूट्यूब पर लाइप, शेर और सब्सक्राइब कीजिए.